हेवासै वाइस वेखेबाक तो में यू वीडियो цो आज के वीडियो में आप वोको में देखाने वालो हूँ कि 25वाट का टॉप फिर्टर कैसे लगा सकते यह अब लोग और 2 फूट का एकवरियम में मैं लगाने वालो 25वाट का जो तॉप फिर्टर है वह और आप लोग विद कवर कैसे अप टॉफ फिल्टर लगा सकते हो आपका घर में अगर टू फूट बाई डेर फूट का एकोरियम हुआ तो सो अभी वही मैं दिखाऊंगा और मैं आप लोग अभी दिखाने जा रहा है तो अब तक आप लोग सस्क्राइब लाइक और कमेंट जरूँ से कर देना तो मिलते हैं वीडियो में फिर आप लोग को दिखाते कि क्यासे आप लोग लगा सकते हो विद कवर जाए ताकि आपको आपका फिर्ज जो है वो जम करके ऊपर ना गिर जाए कवर दे के याब लोग लगा सकते हो सो बहुत ही एकदम फिनिसिंग बहुत अच्छा आएगा सो कैसे लगा सकता है मैं दिखाता हूं यह रहा मैं टॉप फिल्टर खरीदा हूं सो यह 25 वाट का है बहुत ही अच्छा है यहां देखते हो तो पावर हैट है यह वाला और यह वहां पे श्टोर होगा और फिल्टर होके नीचे गिरेगा इसके अंदर क्या के है वह भी आप लोगों में दिखा देता हो ट्रांस्पेरेंट कवर है उपर में और यहां पे कुछ एक्सेसरीस है जो लगाने का हेल्प करने के लिए है और यह है पाइप में पाइप जह से वाटर जो है उपर आएगा और यह ऑक्सिजेन का पाइड में दोनों लगेगा और यह में जो बक्सा है वहां पर ही फिल्टर होगा वह पर जितना फिल्ट्रेशन अच्छा दोगे तो इतना अच्छा होगा तो मेरे पास तो अभी में ब्लैक स्पॉंज और चार कोल और स का है यह मुह में लगता है और बाकी सब कहांगे लगता है सब कुछ में दिखा दूंगा कैसे लगता है सब कुछ और यहां पर इस वाले पाइप का मुह में यह वाला लगता है फिल्टर का जो पावर हैड है वहां पर जो ब्लू कलर का इंटेक होता है उसका ही पास में लगा हुआ है पहले से प्रूटेक्शन के लिए इसको भी हटाते हैं और फिर आप लोग पाइप कहां पे लगाना है और यहां पे देख सकतो है यहां पे आप लोगों को यह वाला पाइप जो है वो लगाना है ताकि आप लोगो एक्षा करके oxygen नहीं लगाना परे ताकि यह खुदी oxygen और flow बहुत ही अच्छा रहता है और यहां पर पास में ही आप लोग यह blue color का pipe लगा सकते हो water उपर जाने के लिए और यह वाला flow अगर आप लोग दोगे तो फिस जो feeding है वह बहुत अच्छे तरीके से लेती है और जो गंदगी है वह एकदम cycle हो के बहुत ही अच्छे तरीके से गायब हो जाता है वह लोग सक लेता है उपर में और टॉफ फिल्टर वहां पर जमा हो जा मुश्रफी से आप लोगों में सो आप लोग वेफ में कर भी लगा सकतो वह भी मैं दिखाऊंगा कि जैसे वेफ में कर लगाना है और यहां पर क्लिप सिस्टेम है ताकि यह जो टॉफ फिल्टर का जो पाओर रेट है वह जब आप क्लीन करोगे तो वह बार बार खोलने का जामेला नहीं हो एकदम क्लीप सिस्टेम है उपर करके आप लोग खोल के फिल्ट लगा सकतो साप करके एकदम जंजट नहीं है बहुत ही अच्छा सिस्टेम है तो अभी यह जो पारेट है वह लगा के मैं दिखाता हूं कि कहां पर अब लोग लगाओगे तो एकदम ही जो नीचे साइफोन अब लोग को करना ही नहीं परेगा यह और यहां पर यहां से जो त्वैर है वह अब लोग बाहर में रख दो और जहां पर जो होल करना है ताकि आप लोग वह पानी जो ऊपर से नीचे वह अब लोग दे सकतो सामने जो होल है वहां से पानी गिरेगा तो ए एक छूड़ी या रॉट एकदम गरम करके आप वहां पे एकदम गोल करके बारा से होल कर देना ताकि एकदम प्रॉब्लम ना हो एजीली वहां से पानी गिर जाये और आप लोग को जो फीसे से वह जम करके ना डेथ हो सो वास करड़ फीसे से जो वह बहुत ही जादा जब करता है और यह जो जाल है अभी इसका मुँ में लगा दूगा ताकि जो ज्यादा बड़ा कुछ है वह फांसना जाए अंदर जाके और यहां पे आप लोग एकदम कूने में लगाओगे तो एकदम सरकेलों के जो फ्लो है वो होगा तो एकदम सरकेलों के फिर वहां पे अंदर चला जाएगा और आप लोगो यह थोड़ा भी साइफॉन करने का ज़रूरती नहीं है कभी भी सिर वाटर चेंज करो क्योंकि साइफॉन करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है एकदम मस तरीके से जो मैल है वो अंदर खिंच लेता है और मगर आप लोग अगर मेरा तो एकदम कुछ नहीं है बॉटम में एकदम फ्रेस है अगर आप लोग को डिजाइन है पत्तर है या सैंड है तो आप लोग उपर में लगा सकते हो था अब लोग को साइफॉन करना ही परेगा कुछ जारा नहीं है अभी मैं इसको अन करके भी आप लोग को दिखा दूंगा और यह वाला में स्पॉंच फिल्टर अभी हटा दूंगा अभी इसका कोई ज़रूरत नहीं है यह बहुत दिन चला स्पॉंच फ जो पाइप है वो उस होल के अड़ना जाएगा जो एकॉरियम के उपर में हुआ है और फिर वो आपे डाल दाएगा फिर तो एकदमी ऑफ वाटर जो है उपर से नहीं फोल्ट होके गीरेगा और यह आप लोग अगर अगर लोग हकन नहीं लगा सकते हो तो यह जो एक्स्ट लगता है यहां पर जो है यहां से पानी गिरता है एकदम फ्लो होके यह है और इसको कैसे लगाते है वो भी में दिखा दे रहा हूँ अब लोगो यह ब्लू कलर का पाई यह देख सकतो हूं मैंने एकदम टक से खुल खोल लिया एकदम टांगने का कोई जरूरत नहीं है यह इजीली उपर ऊट चाहेगा कोई जहमेला का बात नहीं है फिर आप लोग ऐसे क्लिप करके एकदम एजीली नीचे आप लोग फिट कर सकतो हूं और यह वाला होल से आप लोग ऐसे थरीके से फिट कर सकतो कि कि देख से तो एकदम क्लीन सेटब है कोई बीटिफुल लग करता है उतना इकदम सस्ते में काम नीपड़ जाएगा वह अब लोग को एक्षा करके कुछ करने का दूर ने सिर्फ एक होल करना होल करके वह वाला मुझ मुझ धका मुझ जो है वह वह आपे डाल देना तो फिलाल अब लोग दे सकते हो वह अब मैं यहां पर ब्लैक वाला स ओने साथ वाइट क कलर स्वाइट भी लगा दूंगा क्यूंकि ब्लैक कर जो स्पॉंघ हो बारा जो पार्टिकल से रहते हो अटकाता है और वाइट बाला स्पॉंघ एगदम टाइनी टाइनी पार्टिकल भी बहुत अच्छ चो बेस्ट कॉम्वीनेशन से बलैक वीद एक्टिवेटेड चार्कुल नहीं है सो मेरा धोने का ज़रूरत है एक्टिवेटेड चार्कुल आप लोग खरी सकतो थोड़ा ज्यादा कौशली रहता है अच्छे से धो लेना सब कुछ फिर अब लोग करना और जो में दो लेयर में स्पॉंज दूंगा ब्लैक कलर का फॉर् उपर में स्पॉंज फिल्टर देना अगर आपको बस वाइट कलर का जो स्पॉंज है वह एकदम ही नीचे देना मीडल में आप लोग इसी रामिक रिंग चार्कुल देना और उपर में ब्लैक स्पॉंज बरावारा जब पार्टिकल होता है वह अटकाता है वह ज्यादा एक्ष्टल आया था मतलब एक में ही दो रहता है इसलिए मैं उपर में एक लेर और बिचा दूंगा फिर आप लोग को दिखांगो कि फिल्ट्रेशन कैसा हुआ है और कितना साप पानी है और किसे तरगे से वर्क करता है वह पी में दिखा दूंगा अब लोग को सुफील आ अच्छे से अब लग भूसा लेना चाकि बाहर ना हो यह थोड़ा थीन रहता है बाहर हो सकता है इसलिए उसको उपर में कवर देके फिर आप लोग को फ्लो कैसा है वो सब कुछ दिखाऊंगा यहां देख सकतो फिर यहां पे यह फिट कर लेना अच्छे से एकदम टाइट कर करके फिट कर लेना इसके बाद वो जो पाइप है जहां से एकदम होल होल रहता है वह वाला फिट कर लेना पाइप जैसा फिर अब अन करके मैं दिखाता हूं कि कैसा लगता है और अगर आपके पास आसकर फिस है तो फ्लो थोड़ा कम ही रखना इस ताइट में करके रखना ताकि फ्लोर उतना ज्यादा नहीं हो और अगर आपके पास monster fish है तो एक दम फ्लोर यतना खुछी आप लोग रख सकतों कोई भी problem नहीं कि जो monster fish का flow बहुत ही अच्छा रहता है तो बहुत है तो अब लोग देख सकतों यहां पे मैं इस तरह किस जगह उस तरह में रख दिया हूँ ताकि flow जो है वो सामने glass में touch हो ना कि monster fish है उसका ज्यादा flow नहीं चाहिए medium flow में भी उसका अच्छा रहता है जब वो लोग बरा हो जाता है तो उसका flow थोड़ा ज्यादा भी देख सकता हो कोई problem नहीं होता मेरे पास जो mango उसकर है उपर में उसके पास तो 40 watt का बरा जो टॉफ फिल्टर है और flow एकदम सामने की तरफ है मगर वो लोग बहुत ज्यादा ग्रो ले रहा है और बहुत ही ज्यादा वो खाता है सब कुछ है कोई stress में नहीं है और मैं जितना भी fish खरीद रहा हूं मैं नंबर दे दूगा अगर आपको कोई भी fish खरीदना हो तो जरूर contact करना मगर मैं सिर्फ वेस्ट वेंगल में ही delivery दे सकतो अगर आप बाहर से हो तो आप लोगो हावरा शेशन में आना करेगा तो ही मैं fish दे पाऊंगा और करने तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में आज के लिए इतना है तो थैंक्स फॉर वर्चिंग लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरू से कर देना तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाई